आज के टाइम पे सभी स्टूडेंट की सबसे पहली पसंद है government jobs, और अगर government job opportunities 12th class के बाद ही मिल जाए तो समझो लाइफ तो टेंशन फ्री हो जाए। तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी न्यूज़ बताने वाला हूँ जो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Staff Selection Commission और एसएससी ने 12th pass student के लिए एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज कर दिए हैं। कमीशन ने रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन के लिए भी notification रिलीज कर दिया है और अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप 15 दिसंबर 2020 तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस वैकेंसी के कुछ हाईलाइट्स की। तो इस एग्जाम का नाम है SSC CHSL exam 2020। Post का नाम है LDC, JSA, PA, SA and DEO। Number of vacant seats की अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन रिलीज नहीं की गई है, बट जल्दी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए 12th पास और इसका पे स्केल है 29,200 रुपीज़ से 92,300 रुपीज़ पर मंथ तक और इसकी job location all over India में है। इसकी एज लिमिट है 18 ईयर्स टू 27 ईयर्स और इसकी एज लिमिट जनवरी 1, 2021 से कैलकुलेट की जाएगी और एज रिलैक्सेशन रिजर्वेशन रूल्स पर डिपेंड करेगा। अब बात करते हैं इसके एप्लीकेशन फीस की। तो जनरल और ओबीसी कैटेगरीज के लिए 100 रुपीज़ एप्लीकेशन फीस है और बाकी अदर कैटेगरीज के लिए जैसे कि SC, ST, women and ex serviceman category के लिए इसमें फ्री टू अप्लाई है। अब बात करते हैं कि इसमें अप्लाई करना कैसे है। तो इसमें ऑनलाइन अप्लाई किया जाएगा और कैंडिडेट्स को एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अप्लाई करना होगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और अगर आपको अप्लाई करने में कुछ भी प्रॉब्लम आए तो हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 6 नवंबर 2020 से स्टार्ट हो जाएगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने की लास्ट डेट है 15 December 2020 and last date for submission of online fees is 17 December 2020 and last date and time to generate offline invoice is 23 December to 11:30 PM and last date for depositing invoice fees is 21 December 2020 and paper 1 exam date is 12 to 27 April 2021। ये थी SSC CHSL 2020 के एग्जाम की कंप्लीट ओवरव्यू वीडियो। तो अगर आपको इसमें और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और ऐसे आने वाली वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।